नमस्कार, मैं हूं मनी पांडे और आप देख रहे हैं Bestan Banks. दोस्तों, आज के इस वीडियो में एक बार फिर से फोनपे के ऊपर बात करने वाले हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप किस तरीके से phonepe reward को यूज कर सकते हैं। दोस्तों, नया साल स्टार्ट हो चुका है और फोनपे के ऊपर हमने कोई भी वीडियो नहीं बनाई थी, तो सोचा कि फोनपे के ऊपर फिर से एक बार वीडियो बना दिया जाए। दोस्तों, phonepe reward को यूज करने का जो टेक्निक है, जो तरीका है, वो पूरी तरीके से फोनपे ने बदल दिया है। हमारे पुराने वाले वीडियो को देख के आप अच्छे से नहीं समझ पाएंगे कि phonepe reward को किस तरीके से यूज किया जाता है। वैसे जो लोग नहीं जानते हैं कि phonepe reward क्या है, उनको मैं बता देना चाहता हूं कि अगर आप जब भी फोनपे से कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं, किसी भी तरीके का पैसा ट्रांसफर करते हैं, मोबाइल रिचार्ज करते हैं या फिर किसी भी तरीके का ट्रांजैक्शन आप फोनपे का इस्तेमाल करके करते हैं, तो पहले फोनपे के द्वारा आपको कैशबैक दिया जाता था पिछले साल में, लेकिन इस साल या फिर पिछले साल यानी 2021 के लास्ट से आपको फोनपे द्वारा कैशबैक की जगह पे आपको एक स्क्रैच कार्ड दिया जाता है, जिसे हम रिवार्ड बोलते हैं। जी हाँ दोस्तों, फोनपे द्वारा किसी भी ट्रांजैक्शन को करने पे आपको एक स्क्रैच कार्ड दिया जाता है, जिसे स्क्रैच करने के बाद आपको ढेरों सारे ऑफर्स, ढेरों सारे डिस्काउंट और कूपन आपको मिल जाते हैं। किस तरीके से उस स्क्रैच कार्ड को इस्तेमाल किया जाएगा, किस तरीके से आप इसे चेक कर पाएंगे, अपने फोनपे में रिवार्ड कैसे यूज कर पाएंगे, ये सभी चीज़ों को इस वीडियो में बताएंगे, किस तरीके से आप इसे ले पाएंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।
दोस्तों, phonepe reward को इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले आपको फ़ोनपे ऐप को ओपन करना होगा। एक बात का ख्याल रखिएगा कि आपका जो फ़ोनपे ऐप है वो अपडेटेड होना चाहिए, यानी लेटेस्ट वर्जन का ऐप आपका होना चाहिए। अब यहाँ पर phonepe reward को किस तरीके से चेक करना है, इसके लिए हम चलिए प्रोसेस आगे का जान लेते हैं। सबसे पहले आप कोई भी रिचार्ज करेंगे, कोई भी फ़ोनपे से बिल पेमेंट करेंगे, किसी भी तरीके का किसी को भी पैसा भेजेंगे, यानी किसी भी तरीके का आप ट्रांजेक्शन कोई भी करेंगे तो फ़ोनपे द्वारा आपको कोई ना कोई रिवार्ड मिलेगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आपको फ़ोनपे से ट्रांजेक्शन करना तो आता ही होगा। अब यहाँ पर चलिए जानते हैं किस तरीके से आपको रिवार्ड का इस्तेमाल करना है और इसे किस तरीके से आपको फ़ोनपे के अंदर रिवार्ड को चेक करना है कि आपको यहाँ पर कौन सा रिवार्ड मिला हुआ है। दोस्तों, फ़ोनपे के अंदर रिवार्ड चेक करने के लिए सबसे पहले आपको फ़ोनपे ऐप को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ रिवार्ड्स का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर सिंपली आपको रिवार्ड्स वाले बटन पर क्लिक करना होगा। दोस्तों, आपको रिवार्ड्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जो भी आपने ट्रांजैक्शन किया है, ट्रांजैक्शन के लिए जो भी आपको रिवार्ड मिले हैं, उन सभी रिवार्ड्स का जो भी लिस्ट होगा वो सभी आपको देखने को मिल जाएगा। बेसिकली पहले आपको जो रिवार्ड मिलता था उसमें आपको एक स्क्रैच कार्ड मिलता था, लेकिन अब स्क्रैच कार्ड वाला सिस्टम बंद हो गया है। अब डायरेक्टली आपको यहाँ पर रिवार्ड दे दिया जा रहा है। पहले आप रिवार्ड को स्क्रैच करते थे, उसके बाद आपको रिवार्ड दिखाया जाता था, लेकिन आपको कौन सा रिवार्ड मिला है वो डायरेक्टली यहाँ पर अब दिखा दिया जा रहा है। अब इन रिवार्ड्स को किस तरीके से इस्तेमाल करना है वो मैं आपको प्रोसेस बता देता हूँ। ठीक है, थोड़ा सा प्रोसेस में चेंजिंग हुआ है तो इसके लिए आपको घबराना नहीं है। चलिए जानते हैं किस तरीके से आपको इन रिवार्ड्स को इस्तेमाल करना है।
दोस्तों रिवार्ड्स के रूप में यहाँ पर आपको एक बात ध्यान देना है कि यहाँ पर जो रिवार्ड्स मिलता है उसके रूप में आपको बहुत सारे कूपन कोड्स मिलते हैं, जैसे कि फ़्लिपकार्ट का कूपन कोड मिलेगा और भी बहुत सारे अलग अलग कंपनी है उन सभी के शॉपिंग वेबसाइट का या फिर बहुत सारे अलग अलग चीज़ों का कूपन कोड यहाँ पर आपको मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सभी के सभी हमारे कूपन कोड हैं, यानी जब भी हम इन कंपनी के साथ कोई भी सामान खरीदेंगे, परचेस करेंगे या फिर कोई भी काम करेंगे तो वहाँ पर जो अमाउंट का हम सामान खरीदेंगे शॉपिंग में बहुत सारा हेवी डिस्काउंट हमें यहाँ पर मिल जाएगा उस कूपन कोड का इस्तेमाल करके। चलिए अब जानते हैं किस तरीके से रिवार्ड को यूज करना है, यानी किस तरीके से इन रिवार्ड्स के कूपन कोड को इस्तेमाल करके और बहुत सारे हेवी डिस्काउंट्स हमें लेने हैं। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे हमारे पास बहुत सारे रिवार्ड अवेलेबल हैं। हम यहाँ पर किसी भी एक रिवार्ड को सेलेक्ट करते हैं, जैसे कि यहाँ पर हमारे पास फ्लिपकार्ट का एक रिवार्ड हमें यहाँ पर मिला हुआ है। हम फ्लिपकार्ट वाले रिवार्ड को यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले रिवार्ड को इस्तेमाल करने से पहले आपको रिवार्ड का डिटेल जान लेना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर हमें जो रिवार्ड मिला हुआ है वो किस चीज़ का है ये हम चलिए जान लेते हैं। यहाँ पर हमें फ्लैट हंड्रेड रुपीज़ ऑफ, यानी ये जो रिवार्ड मिला हुआ है वो फ्लिपकार्ट पे आ, मिला हुआ है और सौ रुपये का डिस्काउंट हमें मिलेगा इस रिवार्ड का इस्तेमाल करने पे। अगर हम कोई भी ग्रोसरी से रिलेटेड प्रोडक्ट यहाँ पर फ्लिपकार्ट से ख़रीदते हैं, यानी जो ऑयल वगैरह होते हैं, जो भी हमारे किचन के आइटम्स होते हैं, वो सभी चीज़ें हम खरीदेंगे तो यहाँ पर हमें हंड्रेड रुपीज़ का डिस्काउंट मिलेगा। इसके बाद से हमें एक और चीज़ जानना ज़रूरी है, ऑफ़र का डिटेल, कि ये जो हंड्रेड रुपीज़ का डिस्काउंट हमें मिल रहा है वो कब मिलेगा, यानी यहाँ पर क्या क्राइटेरिया इसका होने वाला है। इसके लिए आपको यहाँ पर ऑफ़र डिटेल पे क्लिक करना होगा। ऑफ़र डिटेल पे क्लिक करते ही जो भी क्राइटेरिया होगा वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको दिखाया जा रहा होगा सभी स्टेप्स को आपको अच्छे से पढ़ना होगा। यहाँ पर हमें जो डिस्काउंट मिलने वाला है वो कम से कम सात सौ रुपये का हम शॉपिंग करेंगे फ्लिपकार्ट से, तभी ये कूपन कोड का इस्तेमाल करके हम सौ रुपये का डिस्काउंट ले पाएंगे। यहाँ पर पहले ही स्टेप में ये बात क्लियर लिख दिया हुआ है, तो आप यहाँ पर सबसे पहले ऑफर डिटेल को ज़रूर पढ़िएगा, तभी आपको यहाँ पर रिवार्ड अच्छे से इस्तेमाल करना आएगा। अब चलिए देखते हैं कि इस रिवार्ड को इस्तेमाल करके किस तरीके से हमें डिस्काउंट लेना है। इसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर आपको कोड का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसी में आपको शो वाले बटन पे क्लिक करना होगा। शो वाले बटन पे क्लिक करते ही आपको एक कूपन कोड देखने को मिल जाएगा जो कि फ्लिपकार्ट का कूपन कोड है। इस कोड को आपको कॉपी कर लेना है या फिर कहीं भी नोट डाउन करके रख लेना है। अब यहाँ पर आपको इस्तेमाल करने का दो प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। एक, आप इनडायरेक्टली इस्तेमाल कर सकते हैं फ्लिपकार्ट का ऑफिशियल वेबसाइट खोल के, या फिर आप डायरेक्टली यहाँ से भी उस वेबसाइट पे जा सकते हैं। यहाँ पर आपको इस कूपन कोड का इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले स्टेप्स टू अवेल ऑफर का एक बटन दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर इस कूपन कोड को किस तरीके से इस्तेमाल करना है उसका पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस यहाँ पर आपको बताया गया है, स्टेप वन, स्टेप टू और स्टेप थ्री में।
आप इस स्टेप को फॉलो करके अच्छे से पढ़ के यहाँ पर इस कूपन कोड को इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक डायरेक्ट मेथड है वो भी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आपको डायरेक्टली इस कूपन कोड को अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको ऑर्डर नाउ का एक ऑप्शन दिखेगा, या फिर बाई नाउ का, या फिर अवेल नाउ का। यहाँ पर अलग अलग रिवार्ड्स में अलग अलग ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। आपको नीचे वाले बटन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा आपको क्रोम ब्राउजर को सेलेक्ट करके यहाँ पर इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि हमारा जो वेबसाइट है वो खुल चुका है। अब यहाँ पर हमें बेसिकली सात सौ रुपये का कोई भी एक प्रोडक्ट हमें सेलेक्ट करना होगा। इसके लिए हम किसी भी एक प्रोडक्ट पर क्लिक करते हैं ताकि आपको दिखा पाएँ कि किस तरीके से आपको रिवार्ड का इस्तेमाल करना है। यहाँ पर हम किसी भी एक प्रोडक्ट को ऐड करते हैं, जैसे कि हमें तीन सौ चालीस रुपये का ये वाला जो प्रोडक्ट है इसे हम दो बार ऐड करेंगे तो हमारा सात सौ रुपये का क्राइटेरिया यहाँ पर पूरा, तीन बार ऐड करेंगे तो हमारा सात सौ रुपये का क्राइटेरिया पूरा हो जाएगा। अब यहाँ पर हम इस क्राइटेरिया को पूरा कर लेते हैं। इसके बाद नीचे की तरफ हम ऑर्डर वाले बटन पे यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि हमारा जो प्रोडक्ट का पेज है वो कुछ इस तरीके से ओपन होके आ चुका है। यहाँ पर हमें कहीं भी कूपन कोड को अप्लाई करने का ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, जबकि हमने पूरा का पूरा क्राइटेरिया पूरा किया है और यहाँ पर 700 प्लस रुपए का यहाँ पर सामान को भी यहाँ पर सेलेक्ट कर रखा है। तो इसके लिए हम यहाँ पर फ़ोनपे ऐप को फिर से ओपन करते हैं। यहाँ पर मैं स्टेप्स टू अवेल ऑफर पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर मुझे स्टेप थ्री में बताया गया है कि यहाँ पर अगर डायरेक्टली हम ऑर्डर यहाँ से करते हैं तो हमें कोई भी कूपन कोड को अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिक हमारा कूपन कोड वहाँ पर अप्लाई हो जाएगा और हंड्रेड रुपीज़ का डिस्काउंट ऑटोमेटिक मिल जाएगा। अब चलिए मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर हमें हंड्रेड रुपीज़ का डिस्काउंट मिला है कि नहीं मिला है। यहाँ पर मैं, आप देख पा रहे होंगे कि ये जो प्रोडक्ट है वो बारह सौ पंद्रह रुपये का है और टोटल डिस्काउंट हमें यहाँ पर लेके यहाँ पर हमें जो प्रोडक्ट हुआ है वो एक हज़ार बीस रुपये में हुआ है, यानी हमें यहाँ पर डिस्काउंट जो है मिला हुआ है। इसी तरीके से यहाँ पर कूपन कोड नहीं दिखाया जा रहा है, लेकिन अगर आप किसी और ऑफर को यूज कीजिएगा, यानी अगर आप किसी और रिवार्ड को यूज कीजिएगा और पेमेंट पेज तक आइएगा तो कहीं ना कहीं आपको कूपन कोड अप्लाई करने का ऑप्शन दिया जाएगा, या फिर कहीं ना कहीं ऑफर कोड अप्लाई करने का इस तरीके का आपको कहीं ना कहीं बटन दिया जाएगा। तो उस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर जो है कूपन कोड को अप्लाई करना होगा। जब तक आप कूपन कोड अप्लाई नहीं कीजिएगा तब तक आपको यहाँ पर ऑफ़र को इस्तेमाल करने का मौका नहीं मिल पाएगा। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आप प्रोडक्ट को सेलेक्ट कीजिएगा, यहाँ पर प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करके आप पेमेंट कीजिएगा तो आपका जो पेमेंट है हो जाएगा, आपका जो रिवार्ड है वो यूज हो जाएगा। अब चलिए हम फिर से बैक चलते हैं अपने फ़ोनपे वाले पेज पे और फिर से इसे बैक करते हैं। यहाँ पर और भी इसी तरीके से बहुत सारे रिवार्ड्स हैं। यहाँ पर आप किसी भी एक रिवार्ड को सेलेक्ट कीजिएगा और यहाँ से इसे इसी तरीके से सेम टू सेम प्रोसेस करके आपको यहाँ पर यूज करना होगा। मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि आप यहाँ पर स्टेप जरूर पढ़िएगा किस तरीके से ऑफर को स्टेप यहाँ पर अवेल करना है, यानी किस तरीके से ऑफर का इस्तेमाल करना है। जिस तरीके से मैंने आपको फ्लिपकार्ट वाला ऑफर दिखाया वहाँ पर कूपन कोड अप्लाई करने का ऑप्शन नहीं दिया हुआ था, तो हमने स्टेप्स टू अवेल ऑफर को क्लिक करके पढ़ा तो वहाँ पर बताया गया था कि कूपन कोड ऑटोमेटिक आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। इसी तरीके से सेम टू सेम सबका अलग अलग क्राइटेरिया होगा, सबका अलग अलग मेथड होगा। तो यहाँ पर आपको बस पढ़ लेना है सबको, और यहाँ पर नीचे वाला जो बाई नाउ का बटन है, अवेल नाउ का जो भी ऑप्शन आपको यहाँ पर नीचे दिया जाएगा, आपको इस नीचे वाले बटन पे क्लिक करके डायरेक्टली कूपन कोड को अप्लाई कर लेना है और वहाँ से आप सभी चीज़ों का इस्तेमाल कर पाएंगे और सभी वेबसाइट्स पे जितने भी वेबसाइट का ऑफर आपको दिया गया है सबका हेवी डिस्काउंट आप ले पाएंगे। तो कुछ इस तरीके से फ़ोनपे में आप रिवार्ड को इस्तेमाल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि मैंने phonepe reward के बारे में सारा नॉलेज आपको दे दिया है। अगर अभी भी कोई भी कंफ्यूजन आपके पास बचा हुआ है कि phonepe reward किस तरीके से यूज किया जाए तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में हमसे कमेंट करके पूछिए, हम उसका रिप्लाई 110% आपको ज़रूर करने की कोशिश करेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, इस पर कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर।